Residential welfare association पर GST किस परकार लगेगा इसके लिए CBIC ने सर्कुलर जारी किया है जिसके बारे में के हम इस GST news discussion करेंगे Taxil.com के YouTube चैनल पर मैं C.A. Satbheer Singh आपका स्वागत करता हूँ Regular update के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें Notification bell को प्रेस करना ना भूले ताकि जैसे ही हम कोई नए अपडेट डालें आपके पास immediately यह अपडेट पहुंच जाए CBIC के दोवारा सर्कुलर नमबर 109-28-2019 GST इसू किया गया है और 22nd of July 2019 जिसमें के CBIC नहीं clarify किया है कि यदि Residential welfare association अपने member से कोई subscription या फी contribution लेती है तो उस case में GST किस परकार लगेगा Residential welfare association के case में बहुत से issue arise हो रहे थे क्योंकि housing society में यदि member को common use के लिए कोई service दी जाती है और उसके बदले में Residential welfare association को इस charges collect करती है तो उस पर GST किस परकार लगेगा इससे अब CBIC नहीं clarify किया है यदि किसी housing society में Resident welfare association को maintenance charges पर करती है तो क्या उससे GST से exemption दी गई है यदि हाँ तो इस case में upper limit क्या है इसके लिए CBIC नहीं clarify किया है कि यदि common use के लिए services provide की जाती है Resident welfare association के दोरा जो के unincorporated body है या फिर non-profit entity है किसी भी लोग के अंतरिगत registered है और वे अपने members को services provide करती है और उसके बदले में reimbursement लेती है तो उस case में 7500 और पर मंथ पर member जो है वो exemption दी गई है GST Act के अंतरिगत लेकिन 25 जनवी 2018 से पहले यह जो exemption थी वो 5000 रुपया पर मंथ पर member तक दी गई थी यह exemption limit बढ़ा दी गई थी 3500 रुपया पर मंथ पर member with facts from 25th January 2018 इसके लिए आपको notification number 12 only 2018 central tax rate का serial number 77 close C refer करना होगा यहाँ पर CBIC के दौरा गलती की गई है यह जो notification नबर 12 only 2018 central tax rate दिया गया है यहाँ पर 12 only 2017 central tax rate CBIC को लिखना चाहिए था date 28th June 2017 लेकिन सरकार हो सकता है कि जल्द ही circular में कोरिगंडम इस्जू करे और अपनी इस गलती को सुधार ले यह है notification नबर 12 only 2017 central tax rate अपने मेंबर को बाइब आफ रिंबर्समेंट अफ चार्जेज और शेर अफ कॉंटिबिशन तो उस केस में अप्टू अमाउंट आफ रूपीज 7500 रूपीज पर मंथ पर मेंबर जो है वो एक्जम्ट की गई है यहाँ पर यहाँ पर निल GST लगेगा दूसरा बहुत बढ़ा clarification यहाँ पर CBIC के द्वारा इशू किया गया है कि अधी resident welfare association की aggregate टर्न और 20 लाख रूपीया या फिर उससे कम है किसी financial year में लेकिन वो जो monthly contribution लेती है मेंबर से वो 75 रूपीया पर मंथ पर मेंबर से ज़्यादा है maintenance charges तो कै उसे GST एट के अंतरिगत registration लेनी होगी और इसके उपर GST पे करना होगा इसके बारे में CBIC ने clarify किया है कि इस case में GST के registration लेनी के वशक्ता नहीं है नहीं GST पे करने के वशक्ता है क्योंकि इस case में aggregate and over resident welfare association की 20,00,00,00 रुपिया से ज़्यादा नहीं है financial year में इसलिए उसे GST एट के अंतरिगत registration लेनी के वशक्ता नहीं है भले ही जो amount जो है maintenance charges का वो 75,00 रुपिया per month per member से exceed हो रहा है resident welfare association को GST तभी पे करना है यदि जो monthly charges recover किये जाते हैं member से वो 75,00 रुपिया per month per member से ज़्यादा है और इसके साथ ही annual aggregate turnover resident welfare association की जो के services और good supply कर रही है 20,00,00 रुपिया या फिर उससे ज़्यादा है यहाँ पे table के दोरा CBI इसी नहीं समझाया है कि मान लिजी annual turnover resident welfare association की 20,00,00 रुपिया से ज़्यादा है और उसके साथ ही जो monthly maintenance charges है वो per month per member 75,00 रुपिया से ज़्यादा है तो उस case में GST से exemption नहीं है और GST pay करना होगा दूसरा case है resident welfare association की annual turnover 20,00,00 रुपिया से ज़्यादा है लेकिन जो monthly maintenance charges per month per member recover के जाते हैं वो 75,00 रुपिया या फिर उससे कम है तो उस case में GST act से exemption है इस amount को दूसरा case है यदि annual turnover resident welfare association की 20,00,00 रुपिया या फिर उससे कम है और उसके साथ ही जो monthly maintenance charges per month per member लिया जाते हैं वो 75,00 रुपिया से ज़्यादा है तो उस case में भी GST act से exemption है इस amount पर GST नहीं लगेगा इसके साथ ही यदि annual turnover 20,00,00 रुपिया या फिर उससे कम है लेकिन जो monthly maintenance charges per month per member से ले जाते हैं वो 75,00 रुपिया या फिर उससे कम है तो उस case में इस case में भी GST act से exemption है तो उसके उपर GST नहीं लगेगा इस परकार CBIC ने आपर clarify कर दिया है कि resident welfare association को GST pay करने के लिए दो condition को satisfy करना होगा एक तो जो monthly subscription है per month per member वो 75,00 रुपिया से जाधा होना चाहिए दूसरा जो उसकी annual turnover 20,00,00 रुपिया से जाधा होने चाहिए तभी उससे GST pay करना है इसके अलावा input as credit से लेटड भी CBIC इसने clarification issue किया है कि क्या resident welfare associations उन input और input services पर input as credit ले सकता है जो कि उस member को जो services supply की है उसमें use की है जहाँ पर कि जो member से contribution लिया जा रहा है वो 75,00 रुपिया पर month पर member से जाधा है इस case में CBIC ने कहा है कि हाँ इस case में resident welfare association input as credit अवेल कर सकती है capital goods का जैसे कि generator, water pump, lawn, furniture texture, goods का tape, pipe, other sanitary, hardware, filling texture और input services का जैसे के repair and maintenance services जो कि उसने services को supply करते हुए use की है अगला clarification भी बहुत ज़्यादा important है जो कि CBIC ने issue किया है जहाँ पर कि एक question था कि दी किसी व्यक्ति के पास दो या फिर जो ज़्यादा flat है किसी housing society में या फिर residential complex में तो उस case में जो ceiling limit दी गुई है कि 75 सुर्पया पर मंत पर member जो है वो GST से exemption दी जाएगी तो कि आवो हर residential apartment के लिए देखी जाएगी या फिर एक वक्ति के लिए देखी जाएगी इस case में CBIC ने कहा है कि general business sense ये कहती है कि अधि किसी वक्ति के पास दो या फिर दो से ज़्यादा residential apartment है किसी housing society में या फिर residential complex में तो उस case में हर residential apartment के लिए वो resident welfare association का member माना जाता है इसलिए इस case में जो ceiling limit दी गई है 75 सुर्पया पर मंत पर member वो हर residential apartment के लिए अलग से apply होगी मान लिजे किसी वक्ति के पास दो residential apartment है एक residential complex में और उस case में 15,000 पर मंत वो maintenance charge के तोर पर pay करता है इस परकार जो यहाँ पर justice exemption दी गई है resident welfare association को 75 सुर्पया पर मंत पर member वो हर residential apartment के लिए apply होगी इसलिए इस case में व्यक्ति को इस amount पर GST से exemption होगी इसके बाद सबसे ज़्यादा important clarification CBIC ने issue किया है कि resident welfare association के case में GST payable किस परकार calculate किया जाएगा maintenance charges पर जदी पर member से 75 सुर्पया पर मंत से ज़्यादा का amount collect किया जाता है क्या जो GST pay किया जाएगा वो सिर्फ उस amount पर pay किया जाएगा जो के 75 सुर्पया से ज़्यादा है या फिर पूरे amount के उपर pay किया जाएगा इस case में CBIC ने clarify किया है कि GST से exemption सिर्फ उसी maintenance charges को दी गई है जो के resident welfare association के दौरा resident से collect कि जाती है जहाँ पर कि amount 75 सुर्पया पर month पर member से ज़्यादा एकसीड नहीं होता है यदि amount 75 सुर्पया पर month पर member से ज़्यादा हो जाता है तो उस case में GST पूरे amount के उपर pay करना होगा माल लीजिए maintenance charges member से collect कि जाते है 9000 पर month पर member तो उस case में GST 18% के rate से collect करना होगा पूरे amount पर यानि कि 9000 पर ना कि 9000 माइनस 75 यानि कि 1500 पर आपको GST नहीं pay करना है बलकि 9000 के उपर आपको GST collect करना है और government को pay करना है चलिए अब हम इस circular की summary को discuss कर लेते हैं इस परकास CBAC ने हैं पर clarify किया है कि resident welfare association के case में annual turnover देखी जाएगी financial year में यदि वो 20 लाग रुपया से जादा नहीं है तो उस case में resident welfare association को GST collect करके सरकार को pay नहीं करना है बले ही monthly contribution member से 75 पर मंथ पर member से जादा हो दूसरे clarification जो बहुत जादा important CBAC के दोरा issue किया गया है कि यदि resident welfare association 75 पर मंथ पर member से जादा collect करती है तो उस case में उसे total amount of contribution पर GST pay करना होगा यदि उसकी annual turnover 20 लाग रुपया से exceed कर जाती है आप इस circular को download कर सकते हैं इसका link की GST news की video description में भी दिया गया है कि रुपय आप इस video को ज़्यादा से ज़्यादा logo तक पहुँचाएं ताकि वो GST at can trigger compliance कर सके आज की GST की news आपको कैसे लगी इसके बारे में हमें बताएं like करें और share करें जितना अधिक आप like करते हैं और share करते हैं उतनी ही अधिक हमें प्रेंडा मिलती है कि हम और भी अधिक अच्छी GST की news आप तक पहुँचा पाएं GST, Tax और Finance इसके regular update के लिए आप Tax Seal की mobile app को Google Play Store से डाउनलोड कर सकते हैं इसका link इस video की description में भी दिया गया है यदि आप Tax के बारे में और अधिक जानकारी चाहते हैं तो हमारे YouTube चैनल की playlist को refer कर सकते हैं यहाँ पर topic wise video दिये गए हैं जिने के आप refer कर सकते हैं